Viewers, welcome back to my educational activity studies channel. आज के इस वीडियो में pathbahar hindi चतुर्थ श्रेणी यह पुस्तक पढ़ाने वाली हूँ। इस पुस्तक का पंद्रहवां पाठ अमृतवाणी कबीर तुलसी रहीम, इस अमृतवाणी का प्रश्न उत्तर आज कराएंगे। प्रश्न उत्तर कराने से पहले आप लोग यहाँ पे शब्दार्थ है जो कि आप सभी को याद कर लेना है। व्याधि मतलब पीड़ा या फिर रोग, लघु मतलब छोटा, कुटुंब मतलब परिवार, प्रीति मतलब प्रेम, पंथी मतलब पथिक या राही, संयोग मतलब मिलन, संसार मतलब विश्व, भांति भांति मतलब तरह तरह, वचन मतलब बात, बड़े मतलब बड़ा, हिल मिल मतलब मिलजुल कर। तो इस तरह से शब्दार्थ आपको सभी को याद कर लेना है और ये सब रीडिंग जरूर से पढ़ लेना है कबीर दास जी के बारे में, तुलसीदास जी के बारे में और रहीम जी के बारे में। अब आते हैं प्रश्न उत्तर पर। प्रश्न एक, संक्षेप में उत्तर दो। प्रश्न नंबर एक का एक, कबीरदास जी ईश्वर से कितना चाहते थे? इस प्रश्न का उत्तर है, कबीरदास जी ईश्वर से उतना ही चाहते हैं जितना में वे अपने परिवार सहित स्वयं का पालन कर सके और अगर कोई सज्जन पुरुष साधु महात्मा उनके यहाँ आए तो वे किसी को भूखा ना जाने दे। प्रश्न नंबर एक का दो, तुलसीदास जी ने घर बचाने के लिए कैसी सीख दी है? इस प्रश्न का उत्तर है, तुलसीदास जी ने घर को बचाने के लिए कहा है कि झगड़ा कभी भी किसी से नहीं करना चाहिए तथा दूसरों के साथ प्रेम पूर्वक रहना चाहिए। प्रश्न एक का तीन, रहीम जी ने छोटे और बड़े को बराबर का दर्जा किस दोहे में दिया है? इस प्रश्न का उत्तर है, रहीमन देख बढ़ने की लघु न दीजिए डारी, जहाँ काम आवे सुई का करिहे तलवारी। प्रश्न नंबर एक का चार, तुलसीदास जी की प्रमुख रचना का नाम क्या है? इस प्रश्न का उत्तर है, तुलसीदास जी की प्रमुख रचना का नाम है रामचरितमानस। तो इस तरह से हमारा प्रश्न एक का सारा उत्तर हो चुका है। अब आते हैं प्रश्न नंबर दो पे, संक्षिप्त उत्तर लिखो। प्रश्न नंबर दो का एक, कबीर दास जी ने किसकी संगति करने के लिए कहा है? इस प्रश्न का उत्तर है, कबीर दास जी ने साधु की संगति करने के लिए कहा है।
प्रश्न दो का दो, तुलसीदास जी ने हमें किस प्रकार चलने का उपदेश दिया है? इस प्रश्न का उत्तर है, तुलसीदास जी ने हमें कहा है कि जीवन के पथ पर चलते हुए हमें किसी से झगड़ा नहीं करनी चाहिए तथा सभी के साथ प्रेम पूर्वक रहना चाहिए। जीवन के रास्तों पर हमें भिन्न भिन्न लोग मिलेंगे, किंतु हमें सभी के साथ मिलजुल कर आगे चलना चाहिए। प्रश्न नंबर दो का तीन, रहीम जी के अनुसार खजूर के पेड़ की कौन सी कमी बताई है? इस प्रश्न का उत्तर है, रहीम जी के अनुसार खजूर के पेड़ की सबसे बड़ी कमी यह है कि वह किसी को छाया नहीं दे सकता। प्रश्न नंबर दो का चार, प्रस्तुत रचनाओं के कवि कौन-कौन हैं? इस प्रश्न का उत्तर है, प्रस्तुत रचनाओं के कवि कबीरदास, तुलसीदास एवं रहीम है। तो प्रश्न दो नंबर का भी सारा उत्तर हो चुका है। अब आते हैं प्रश्न नंबर तीन में। प्रश्न नंबर तीन, दिए गए दोहे के सरल अर्थ लिखें। प्रश्न नंबर तीन का एक, साईं इतना दीजिए जामे कुटुंब समाए, मैं भी भूखा ना रहूं, साधु ना भूखा जाए। तो इस दोहे का सरल अर्थ है, कबीरदास ईश्वर से प्रार्थना करते हुए कहते हैं कि हे प्रभु, मुझे इतना ही धन चाहिए या दीजिए जिससे मेरे कुटुंब का पालन हो जाए, मैं भी भूखा ना रहूं और मेरे द्वार से कोई भी भूखा ना जा सके। प्रश्न नंबर तीन का दो, रहीमन देख बड़ेन को लघु ना दीजिए डारी, जहाँ काम आवे सुई का करिए तलवारी। तो ये प्रश्न नहीं है, दोहे है, इसका हमें सरल अर्थ लिखना होगा। तो इसका सरल अर्थ है, रहीम कहते हैं कि बड़ों को देखकर कभी भी छोटे को छोटा मत समझिए, क्योंकि जहाँ काम सुई का है वहाँ तलवार क्या करेगा। तो तीन नंबर का भी हो चुका है। अब आते हैं प्रश्न नंबर चार पर। नीचे लिखे वाक्य का आशय बताने वाले दोहे को लिखो। तो यहाँ पे आ, मतलब यानी कि सरल अर्थ दिया गया है, इसका दोहा क्या है वो हमें लिखना है। हमें झगड़ा कभी नहीं करना चाहिए, सभी के साथ प्रेम रखना चाहिए। झगड़े में घर का नुकसान होता है, इसे बिल्कुल सत्य बात समझो। तो इसका जो आशय निकलेंगे यानी कि दोहे, वो कुछ इस प्रकार है। झगड़ा कबू न कीजिए, सब संग रखिए प्रीति, झगड़े में घर जात है, सत्य वचन प्रतीति। तो इस तरह से इसका उत्तर लिखना है। तो इसी प्रश्न के उत्तर के साथ हमारे ये जो अमृत वाणी है इसका सारा प्रश्न उत्तर हो चुका है। आशा करती हूँ कि आप सभी को यह वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को ज़रूर लाइक करें और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। और अब मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, जो कि सोलहवां पार्ट होगा वीरांगना रानी लक्ष्मीबाई।